हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सौरभ और अगर आप एक laptop लेने जा रहे हैं तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इस वीडियो में आज हम यही डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे laptop के screen size की। तो जो सबसे basic स्टैंडर्ड है वो 15.6 inches का सबसे basic है। अगर आप ये लें तो सबसे बेटर है, क्योंकि ना तो ये बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है ना तो ये बहुत ज़्यादा छोटा हो जाता है। 15.6 inches काफ़ी ज़्यादा अच्छा सफिशेंट है सब चीज़ के लिए। और स्क्रीन resolution क्या होना चाहिए laptop की, 1920x1080। जी हाँ, ये full HD plus screen resolution है, आपको मिनिमम यही लेना चाहिए। और थर्ड point, आप कोई सा भी processor लीजिए बट उसकी जो CPU frequency मतलब CPU speed होगी वो मिनिमम 2.0 तो होनी ही चाहिए मिनिमम। कई बार ऐसा होता है कि आपका i5 processor है बट उसकी फ्रिक्वेंसी है 1.6 गीगाहर्ट्ज़ है, और वहीं i3 processor है उसकी 2.5 गीगाहर्ट्ज़ फ्रिक्वेंसी है, तो जो i3 है वो ज़्यादा बेटर काम करेगा i5 से। तो ये बात भी आप ध्यान रखिएगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं आपको कौन सा processor लेना चाहिए, i3 लेना चाहिए, i5 लेना चाहिए या i7 लेना चाहिए। इसमें एक और चीज़ आती है जनरेशन, आपको कौन सा जनरेशन लेना चाहिए। इस टाइम पे चल रहा है 8th generation, तो आप मिनिमम 7th generation तो लीजिए ही लीजिए, इससे नीचे मत जाइएगा क्योंकि फिर वो ज़्यादा ही आउट ऑफ अपडेट हो जाती है। तो आपको मिनिमम 7th generation लेना है और अगर आपके बजट में है तो 8th generation भी ले लीजिए। तो चलिए अब बात करते हैं कि हमें कौन सा processor लेना चाहिए, i3, i5 या i7। तो i3 लेते हैं तो आपके साथ क्या क्या मिलता है। पहले i3 लेंगे तो आपको basic use के लिए मिल जाएगा, आप अपने laptop में थोड़ी बहुत ब्राउजिंग अच्छे से कर सकते हैं, थोड़ी सी बहुत कम सी गेमिंग भी कर सकते हैं, बहुत कम। आप कोई हाई एंड ग्राफिक्स वाले गेम नहीं चला सकते हैं i3 में, बट बहुत माइनर से चला सकते हैं। और i3 में आपको ऑप्शन भी कम रहता है ग्राफिक्स कार्ड के साथ, बहुत ही कम laptop होते हैं कि जो ग्राफिक्स कार्ड के साथ आए i3 में। यहाँ पर आप basic यूज़ कर सकते हैं, ब्राउजिंग कर सकते हैं अच्छे से, आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस या आपका जो भी ऑफिस वर्क है वो आप आसानी से कर सकते हैं। बट यहाँ पर अगर आप i5 लेने की सोच रहे हैं तो आप क्यों लेंगे, तो यहाँ पर आप गेमिंग कर सकते हैं, थोड़ी अच्छी गेमिंग कर सकते हैं, आप हाई एंड गेम भी चला सकते हैं, जैसे GTA 5 भी आप i5 processor में ले सकते हैं, चला सकते हैं आसानी से। यहाँ पर आपको i5 में ग्राफिक्स कार्ड के भी कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो ग्राफिक्स कार्ड भी टू टाइप के आते हैं, एक होता है एनवीडिया का, एक होता है AMD का। तो इन दोनों में से भी आपको कौन सा लेना चाहिए वो मैं आपको थोड़ी सी देर में बताता हूँ। तो i5 की हो गई कि आप अच्छे से गेमिंग कर सकते हैं, आप अच्छी वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हैं, गेमिंग भी कर सकते हैं। i7 क्यों लेंगे, आपको बहुत ज़्यादा हाई यूजेस हो प्रोसेसिंग का, मतलब आप वीडियो एडिटिंग भी बहुत हाई resolution के साथ, बहुत हाई ग्राफिक्स के साथ करते हैं, आप गेम भी बहुत हाई खेलते हैं, हाई कॉन्फ़िगरेशन गेम खेलते हैं, तो आप i7 purchase कीजिए। और चलिए अब बात कर लेते हैं हमें कौन सा ग्राफिक्स कार्ड लेना चाहिए, AMD का लेना चाहिए या एनवीडिया का लेना चाहिए। तो AMD में जो है आपको एक नई सीरीज़ मिलेगी राइजन, वो काफ़ी अच्छी आई है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी टक्कर दे रही है।
चलिए अब बात कर लेते हैं एनवीडिया की। तो एनवीडिया के जो ग्राफिक्स कार्ड होते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं। पहले नंबर में मैं आपको एनवीडिया का ही सजेस्टेशन करूंगा। क्यों? क्योंकि अगर आप वीडियो एडिटिंग करना चाह रहे हैं तो आपको डेफिनेटली एनवीडिया का ही ग्राफिक्स कार्ड लगेगा। मोस्टली एनवीडिया का ही यूज़ करते हैं, जितने भी आपके वीडियो एडिटर हैं वो सारे एनवीडिया का यूज़ करते हैं। और अगर आप गेमिंग के लिए भी यूज़ करना चाह रहे हैं ना, तो भी आपको एक एनवीडिया का बहुत ज़्यादा सफिशिएंट रहता है। बट अगर आपके बजट में नहीं आ रहा है तो आप AMD का राइजन सीरीज़ का भी ग्राफिक्स कार्ड यूज़ कर सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छे हैं। 2 GB 4 GB आपकी यूजेस पे है, आपको कौन सा चाहिए आप देख लीजिए, आपको क्या चीज़ चलानी है उसके हिसाब से। तो चलिए अब बात कर लेते हैं हमें कौन सा विंडो परचेज़ करना चाहिए। laptop के साथ तो कई सारे विंडो आते हैं, विंडोज़ 7 आता है, विंडो 8 आता है, विंडोज़ 10 आता है। तो विंडोज़ 7 तो बिल्कुल भी मत परचेज़ कीजिएगा। आप कोई सा भी विंडो ले रहे हो, कोई सा भी laptop ले रहे हो या पीसी ले रहे हो, तो विंडोज़ 7 बिल्कुल भी मत लीजिएगा उसके साथ, क्योंकि बस आने वाले कुछ टाइम में विंडोज़ 7 टोटली बंद होने वाला है माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से भी, वहाँ से भी आपको कोई अपडेट नहीं मिलेंगे। और विंडोज़ 8 भी मत लीजिए, ज़्यादा अच्छा उसका यूज़र इंटरफेस नहीं है, मैंने चलाया, मैं बहुत बेकार सा लगा मुझे। तो आप डेफिनेटली विंडोज़ 10 ही परचेज़ कीजिए। अब जेन्युइन लेना चाहिए या पायरेटेड? अगर आप जेन्युइन विंडो लेते हैं तो आपको उसमें जितनी भी प्रॉब्लम्स आती हैं होने वाले आने वाले अपडेट में आपको वो सॉल्व हो जाती है, और सिक्योरिटी से रिलेटेड ऐप भी आते हैं उसमें, तो वो भी अपडेटेड होते रहते हैं। तो डेफिनेटली अगर आपके पास बजट है तो आप डेफिनेटली जेन्युइन विंडो परचेज़ कीजिए। बट एक और चीज़ बता दूं, आप जब भी जेन्युइन विंडो परचेज़ करें आप कंफर्म कर लीजिए, आप जहां से भी ले रहे हो, आप चाहे ऑनलाइन से ले रहे हो चाहे ऑफलाइन से ले रहे हो, एक बार कंफर्म कर लीजिए इसमें जेन्युइन विंडो है तो उसकी हमें या तो आप की दीजिए या उसका बैकअप बना के दीजिए कि अगर बाई चांस कभी फ्यूचर में वो विंडो कुछ प्रॉब्लम हो जाए, करप्ट हो जाए, तो हमें इसका रिकवर कैसे करना है। बट अगर आप डेल का laptop यूज़ करते हैं या लेने वाले हैं तो आपको यहाँ पर ऊपर वीडियो कार्ड में मिल जाएगी, जहाँ पर मैंने उसका पूरा सोल्यूशन बताया है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम्स क्या आती हैं laptop के साथ कि भाई उसकी कुछ टाइम में आपकी हार्ड ड्राइव ख़राब हो जाती है। अब हार्ड ड्राइव क्यों ख़राब हो जाती है? वैसे तो laptop तो होते ही हैं पोर्टेबल, आप इधर से उधर ले जा सकते हैं, बट उसकी जो हार्ड ड्राइव होती है HDD, वो पोर्टेबल नहीं होती है। वो कैसे है? क्योंकि उसके अंदर एक हार्ड ड्राइव होती है, डिस्क होती है, वो गोल घूमती है, वो गोल घूमती है, वो समय के साथ थोड़ी सी कमज़ोर भी हो जाती है। एक आध साल के बाद से तो डेफिनेटली कमज़ोर हो जाती है। अगर उसको शॉक लगता है, उसको थोड़ा बहुत वो हिल भी जाती है ना, तो आपका जितनी भी हार्ड ड्राइव है वो सारी ख़राब हो जाती हैं। तो इसका सोल्यूशन क्या है कि आप जब भी आप अपने laptop को चलाओ तो एक ऐसी जगह रख के चलाओ जहाँ पर वो हिल नहीं रहा हो, या आप laptop जैसे ही बंद करते हो उसको तुरंत मूव मत कीजिए, थोड़ी देर रुक जाइए। जब आपका laptop पूरा बंद हो जाए तो उसके बाद ही उसकी जो स्क्रीन है उसको नीचे कीजिए, ताकि आपका laptop पूरा बंद हो जाए, उसकी मूवमेंट सारी बंद हो जाए, उसके बाद ही उसको फिर कहीं मूव कीजिए। इसका एक और सोल्यूशन है कि आप SSD ले सकते हैं अपने laptop में। SSD काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ती है, बट वो सॉलिड स्टेट ड्राइव है, तो उसमें कोई भी मूविंग पार्ट नहीं होता, तो ख़राब होने का चांस तो बहुत कम होता है और स्पीड भी कई ज़्यादा होती है एज़ कम्पेयर टू HDD से।
अब नेक्स्ट point आता है कि उसकी बैटरी या CD drive ख़राब हो जाए तो उसकी जो बैटरी रहती है वो आप जब भी laptop परचेज़ करते हैं उसकी एक्सटेंडेड वारंटी के साथ लें, बेटर रहता है कि आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो एक्सटेंडेड वारंटी के अंदर कवर हो जाता है। दूसरी बात, CD drive, आजकल तो बहुत सारी कंपनियों ने अपने CD drive हटा ही दिए हैं, CD DVD drive, क्योंकि आजकल मोस्टली लोग पेन ड्राइव का ही यूज़ करते हैं। तो CD और DVD drive का अगर आप यूज़ करोगे तो वो ख़राब होंगे ही होंगे। तो उससे बेटर यही है कि आप CD की जगह पेन ड्राइव का यूज़ करें। तो फ्रेंड्स, जितनी भी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर बताई हैं, मेरे रेकमेंड किए गए laptop भी आपको 30,000 से लेकर 70,000 के आसपास के laptop सारे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप वहाँ से जाके एक बार चेक कर सकते हैं। अगर आपको वो laptop पसंद आता है तो आप वहाँ से ले लीजिए, बट उससे पहले आप अपने लोकल स्टोर पे से देख लीजिएगा कि वो कितने का मिल रहा है, क्योंकि कई बार हम ऑनलाइन के चक्कर में ऑफलाइन छोड़ देते हैं और ऑफलाइन ज़्यादा बेटर ऑप्शन हमें मिलता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को कीजिए लाइक, कमेंट में मुझे ज़रूर अपना ओपिनियन बताइएगा। अगर आपको कुछ पूछना है तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपका ज़रूर डेफिनेटली रिप्लाई दूंगा। और ये जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको सारी लिंक दे दूंगा, फिर वो चाहे पेन ड्राइव की हो, SSD की हो, laptop की हो या कुछ और एक्सेसरीज़ की हो, तो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर आपसे कोई भी क्वायरी हो laptop के बारे में या किसी और फ़ोन के बारे में भी, तो आप वो कमेंट में लिख के मुझे ज़रूर बता सकते हैं। और ये जितनी भी लिंक है वो टाइम टू टाइम अपडेट होती रहेंगी। और अगर आपको ऐसा लगता है कि ये लिंक एक्सपायर हो गई है तो आप मुझे कमेंट में लिख के बता दीजिएगा, मैं उसको रीजनरेट कर दूंगा। तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। तो thank you for watching my video. I am Saurabh from Tech Me technically.